नमस्कार दोस्तो आपका आपके अपनी चैनल में स्वक्त है तो दोस्तो आज किस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के यानि की 6 एक्टूबर के कुछ एक महत्वूरन एजूकेशनल अपडेट्स के बारे में जिसमें जो है वो आपके मेन अपडेट्स यहां पे तो HPU BA, BSC, Bcom, First, Second और Third Year के कुछ एक स्टुडेंट ऐसे हैं जिनके Re-Evaluation के Result जो है वो जारी हुए है तो उसके रिगार्डिंग जो है वो अपडेट रहेगा इसी के साथ है HPU UG Re-Appear की जो डिर सीट है उसमें भी जो है वो चेंजिस हुए है तो उसके रिगार्डिंग भ जो Re-Appear की डिर सीट है उसकी बात करें तो यहां पर HPU ने BA, Owners, Economics की जो Second और Third Year की डिर सीट है उसमें चेंजिस करें है तो जो भी BA, Owners, Economics के Second और Third Year के रिगार्ड वाले स्टुडेंट है वो अपनी यह डिर सीट यहां पर चक कर लें बाक्कि जो भी डिर सीट है वो एजिट बैसे ही रहेगी जो चेंजिस हुए है वो सिर्फ BA, Owners, Economics की जो Second और Third Year की डिर सीट है उसी में जो है वो हुए है नेक्स्ट अपडेट की बात करूँ तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका HPU के जो UG के यहां पे Re-Evaluation के result है उनसे समंधित रहेगा तो पिछले कल जो है वो HPU ने UG के जो BA, BSC, Becom, First, Second और Third Year के student है उनमें से कुछ एक के result जो है वो जारी करे थे यहां पे कुछ एक student मुझे बता रहे थे कि उनके result जो है वो जारी हो गए है तो यहां पे जो भी HPU के BA, BSC, Becom, First, Second, Second और Third Year के student है वो यहां पे HPU के में अपनी जो student उनका portal है वहा यहां पे जारी हो गए है नेक्स्ट अप्डेट की बात करूं तो नेक्स्ट अप्डेट जो है वो अपका सदार प्रेल इंवस्टी मंडी से समंधिते रहेगा तो सदार प्रेल इंवस्टी मंडी के जो UG के re-evaluation के form है उनका option भी जो है वो student ID पे आ गया है तो जो भी student है ज ग्रूप को जोईन कर लेना है जिसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो की description में दे दुगा तो जैसे ही आप लोग मेरे टेलिग्राम ग्रूप को जोईन करोगी उसके बाद जो भी आपका डाउट या क्यरी होगी उसके रिगार्डिंग आप लोगोंने बहां पर मुझे पर आने बाद